नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं सुशांत सुप्रिया की लिखी कहानी, बयान। योर ऑनर, इससे पहले कि आप इस केस में अपना फैसला सुनाएँ, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। जिस लड़की मिनी ने आत्महत्या की है, मैं उसका भाई हूँ, पर जज साहब, मैं भाई नहीं कसाई हूँ। मैंने उसकी आत्मा पर बड़े अत्याचार किए हैं। जब मिनी छोटी थी, तभी एक सड़क हादसे में माँ बाबूजी दोनों चल बसे। मिनी को पालने की ज़िम्मेदारी मुझ पर आ पड़ी। मिनी बड़ी प्यारी लड़की थी, जीवन से भरी हुई। वह चिड़िया की तरह उड़ना चाहती थी, नदी की तरह बहना चाहती थी। उसके मन में बहुत सी इच्छाएँ थी। वह फूल में सुगंध बनना चाहती थी, वह इंद्रधनुष में रंग बनना चाहती थी, वह हिरण में कस्तूरी बनना चाहती थी, वह मौसम में बसंत बनना चाहती थी, वह जुगनू में चमक बनना चाहती थी, वह मेमने में ललक बनना चाहती थी, वह जल में तरंग बनना चाहती थी, वह जीवन में उमंग बनना चाहती थी, वह समुद्र में मछली बनना चाहती थी, वह मछली बनकर समुद्र की गहराइयों में, चिड़िया बनकर आकाश की ऊंचाइयों में खो जाना चाहती थी। उसके लिए खो जाना ही घर आना था। जज साहब, यदि मैं बहक गया हूँ तो मुझे माफ़ कर दीजिए, पर मिनी ऐसी ही थी। वह पहले कविताएँ लिखती थी, वह चित्र भी बनाती थी, बहुत सुंदर। उन दिनों वह बहुत खुश रहती थी, फूल सी खिली हुई। वह एक महान कवि, कथाकार या चित्रकार बन सकती थी, पर मैंने उसकी कविताओं और कहानियों को कभी नहीं सराहा। मैंने कभी प्रशंसा नहीं की उसकी पेंटिंग्स की। आए दिन मैं उसे झिड़क देता, उसे डांटता, फटकारता, उसकी कविताओं कहानियों को फाड़ कर कूड़े में फेंक देता, उसकी पेंटिंग्स को जला देता। मैं नहीं चाहता था कि वह कविताएँ या कहानियाँ लिखे या पेंटिंग्स बनाए। मैं नहीं चाहता था कि वह अपने मन की सुने। मैं नहीं चाहता था कि वह आकाश जितना फैले, समुद्र भर गहराए, फैनिल पहाड़ी नदी सा बह निकले। मैं चाहता था कि वह अपना सारा समय बर्तन चौके, झाड़ू पोंछे, कपड़े धोने, स्वेटर बुनने और अचार डालना सीखने में लगाए। मेरे जहन में लड़कियों के लिए एक निश्चित जीवन शैली थी, एक सांचा था और उसे उसमें फिट होना था। उसे जीवन भर किसी न किसी पुरुष पर आश्रित रहना था। इस सब का परिणाम यह हुआ कि धीरे धीरे उसने कविताएँ और कहानियाँ लिखना बंद कर दी, पेंटिंग्स बनानी बंद कर दी और भीतर से बुझ गई वह। मैंने उस पर इतनी पाबंदियाँ लगा दी कि देखते ही देखते वह मुरझा गई। वह लड़कों के साथ नहीं खेल सकती थी, अकेले बाजार नहीं जा सकती थी, जीन्स और टी शर्ट नहीं पहन सकती थी, खुलकर नहीं हंस सकती थी। वह छोटी छोटी खुशियों के लिए तरस गई। कॉलेज में बीच में ही मैंने उसकी पढ़ाई छुड़वा दी। मेरा मानना था कि लड़की को पढ़ाने लिखाने का कोई फ़ायदा नहीं होता, उसे तो शादी करके ससुराल ही जाना होता है।
मिनी को प्रकृति से बहुत प्यार था। सिंदूरी सुबहें, नारंगी शामें, लहराता समुद्र और गगनचुंबी पर्वत श्रृंखलाएँ उसे उल्लास और उमंग से भर देती थी। घनघोर घटाएँ देखकर उसका मन प्रसन्न हो जाता। वह बारिश की एक एक बूंद को जीना चाहती, पर ऐसे समय में मैं उसे ज़बरदस्ती रसोई में पकोड़े बनाने के लिए भेज देता था। जज साहब, मेरी बहन अपना जीवन अपनी शर्तों पर नहीं जी सकी। हमारे देश में स्त्री को क्या करना है, यह उसका बाप, भाई, पति या बेटा ही तय करते हैं। मिनी की पढ़ाई बीच में ही रोक देने की एक वजह और भी थी। उसके पुरुष सहपाठी उससे मिलने घर आने लगे थे। हालाँकि वे पढ़ाई के बहाने ही मिनी से मिलने आते, शिष्ट सभ्य और भीरू से। दोनों हाथ जोड़े मुझे नमस्ते भैया कहते हुए वे सभी विनम्र, विनीत और संस्कारवान से थे। पर मुझे यह बिल्कुल पसंद नहीं था कि लड़के मिनी से घर आकर मिले जुले। उनमें से एक लड़के से उसकी दोस्ती ज़्यादा गहरी होने लगी थी। शायद दोनों एक दूसरों को चाहते भी थे, किंतु वह किसी दूसरी जाति का था। मैं यह कैसे गवारा करता, इसलिए मिनी को अपनी पढ़ाई का बलिदान देना पड़ा। बचपन में माँ बाबूजी हम दोनों भाई बहन को ढेर सारी कहानियाँ सुनाते थे। उनमें सुंदर राजकुमार घोड़े पर सवार होकर चांदनी रातों में आते थे और मुसीबत में फंसी राजकुमारियों को बचाते थे और उनसे शादी करके उन्हें अपने साथ ले जाते थे, पर आम जीवन में ऐसा नहीं था। धीरे धीरे बहन जान गई कि उसके लिए कोई सपनों का राजकुमार नहीं आएगा, कोई शहजादा आकर उसे इस नियति से नहीं बचाएगा। अगले ही साल मैंने मिनी की शादी एक विदुर से कर दी। मुझे कोई दहेज नहीं देना पड़ा। अपनी अपनी खुशी, अपने आराम के लिए मैंने उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। शादी के कुछ दिनों बाद उसने मुझे फ़ोन करके बताया कि उसका पति शराबी था और पीकर उसे पीटता था, पर मैंने उसकी बातों को ज़्यादा महत्व नहीं दिया। कुछ महीनों बाद एक शाम किसी ने मेरे मकान का दरवाज़ा खटखटाया। मैंने दरवाज़ा खोला, सामने मिनी खड़ी थी, पर मुझे उसे पहचानने के लिए प्रयास करना पड़ा। उसके चेहरे पर अपनों के पैरों के निशान थे। कुछ ही महीनों में वह कई साल बूढ़ी हो गई थी। उसकी आंखें जो पहले कभी सुबह के रंग की होती थी, अब पूरी तरह रात के रंग की हो गई थी। उसके चेहरे पर पीड़ा की स्थायी लकीरों ने अपना घर बना लिया था। उसकी आंखें गड्ढों में धंस गई थी। वह बुरी तरह हाँफ रही थी। बोलने के लिए भी उसे कोशिश करनी पड़ती थी। फिर आत्मा की अतल गहराइयों से उसने मुझे पुकारा, भैया मुझे बचा लो। उस आवाज़ में कितनी याचना थी, कितनी गिड़गिड़ाहट।
वह रात से दिन का उजाला मांग रही थी, पर मैं कसाई बना रहा। क्या कसाई कभी बकरे की याचना सुनता है? अब वही तुम्हारा घर है, मैंने खुद को कहते सुना। वह कुछ पल मुझे निशब्द देखती रही। उसके निगाह में कई नदियों के सूख जाने का दर्द था। उसके लिए सारे सूरज डूब गए थे, सारे देवी देवता मर गए थे। उसके भीतर कई आंधियां बंद पड़ी थी। उसके भीतर कब्र का अंधेरा भरा हुआ था। बाहर ऊपर एक भारी आकाश था, नीचे घनी बारिश में भीगती ठिठुरती ठंडी हवा थी। उसी रात मैं उसे ज़बरदस्ती घसीट कर ले गया और उसके पति के घर छोड़ आया। वह एक नर्क से दूसरे नर्क में ले जाई जा रही थी। जब मैं लौटने लगा तो वह फफक फफक कर रोने लगी। सारे इस समुद्र का खारापन उसकी आंखों से निकले आंसुओं में घुल गया था। जज साहब, उस रात वह ऐसे रोई थी जैसे उजाला रोता है अंधेरे से पहले। उस रात सारी रात बिजली कड़कती रही और बादल गरजते रहे। सारी रात मूसलाधार बारिश होती रही। बीच बीच में भयंकर गर्जन के साथ कहीं बिजली गिरती, पर इस सदी का सबसे खराब मौसम रहा होगा। अगली सुबह मुझे खबर मिली कि मिनी ने रात में ही आत्महत्या कर ली थी। वह अपने धुएं के रंग की साड़ी से गले में फंदा डालकर कमरे के सीलिंग फैन से लटक गई थी। जब मैं वहां पहुंचा, उसका शरीर अकड़ कर नीला पड़ चुका था। जज साहब, पहली बार मैंने अपने सीने पर अपने पापों का बोझ महसूस किया। वह शायद मेरे जीवन का सबसे लंबा और त्रासद दिन रहा होगा। जज साहब, पहले मैं ऐसा हृदयहीन नहीं था। मुझे भी प्रकृति से प्यार था। मैं भी कविताएं और कहानियां पढ़ता था। मुझे भी खूबसूरत पेंटिंग अच्छी लगती थी। घनघोर घटाएं मुझे भी लुभाती थी। इंद्रधनुष, तितलियां और जुगनू मुझे भी आकर्षित करते थे। मुझ में भी स्पंदन होता था, मेरा दिल भी धड़कता था। सावन में नाचते मोर को देखकर मैं भी किलकिलाता था। पर सड़क हादसे में माँ बाबूजी की मौत के बाद बहन को पालने और घर चलाने की सारी जिम्मेदारी मुझ पर आ पड़ी। सिर पर अचानक आ पड़े नून तेल लकड़ी के बोझ ने मेरी दुनिया ही बदल दी। मैं इस बोझ तले दबने लगा। धीरे धीरे मैं प्रकृति और उसकी सुंदरता से कटता चला गया और अंत में मैं पत्थर दिल बन गया। मैं जैसे बहन से अपने खोए हुए जीवन का बदला लेना लगा।
मेरा अपना जीवन कुंठित हो गया था और बदले में मैं उसका जीवन भी एक कुंठित करता चला गया। पर मुझे क्या पता था कि जज साहब इसका परिणाम इतना भयावह होगा। Your honour, mini के सामानों में से मुझे उसकी तीन कहानियाँ मिली जो किसी तरह बची रह गई थी और जिन्हें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। इन कहानियों से पता चलता है कि वह कितनी संवेदनशील थी और किस दारुण दौर से गुजर रही थी। पिंजरा कहानी में उसने नारी के जीवन की तुलना पिंजरे में कैद उस पक्षी से की है जो चाह कर भी उड़ नहीं सकता। वह पुरुष मानसिकता के पिंजरे से टकरा टकरा कर सिर धुनने के लिए अभिशप्त है। डोरमेट कहानी की नायिका परिवार और समाज में पुरुषों के द्वारा डोरमेट की तरह इस्तेमाल की जाती है। पुरुष नारी की गरिमा को डोरमेट बनाकर उससे अपने जूते पोंछकर आगे बढ़ जाते हैं। जज साहब, इस तीसरी कहानी का नाम है बोनजाई। बोनजाई एक खास तरीका है जिसके द्वारा आप एक वट वृक्ष को भी गमले में लगा सकते हैं। नारी में वट वृक्ष होने की क्षमता है, पर पुरुष उसे गमले में लगे बोनजोई पौधे तक सीमित करके रखना चाहता है। इमारत से भी ऊंचे उगने वाले पेड़ को वह गमले तक सीमित कर देता है, उसके क्षितिज को वह काट छांट देता है। नारी की संभावनाओं के आकाश को वह छोटा कर देता है, उसकी क्षमता को वह कुंठित कर देता है। गमले में वट वृक्ष कैसे पनपेगा, कैसे उगेगा, कैसे फलेगा फूलेगा? यदि उसे अवसर दिया जाए तो नारी धरती में उगा छायादार वट वृक्ष बनकर खूब फैल सकती है, पर पुरुष प्रधान समाज उसे एक गमले में लगा बौना वट वृक्ष एक बोनजोई पौधा बनाकर रखना चाहता है। इस तरह नारी एक बोनसाई जीवन, एक आश्रित जीवन जीने के लिए अभिशप्त है। जज साहब, मैं मिनी की लिखी ये तीनों कहानियाँ अदालत के सामने रखता हूँ। सुलगते अक्सर इस तरह लिखते हैं, उदास रात इस तरह लिखती है, बेबस हवा इस तरह लिखती है। जज साहब, अपनी नज़रों में गिर गए आदमी से ज़्यादा गिरा और कोई नहीं होता। अब मुझे रुलाई की तरह उसकी याद आती है जो नहीं रही। इस भरे संसार में कई रातों से मैं सो नहीं पाया हूँ। कुछ पल के लिए आंख लग जाती है तो मेरे सपने मरे हुए लोगों से भरे होते हैं। आईने में देखता हूँ तो मेरी छवि की जगह वहाँ से मेरे मरे हुए उदास माता पिता झांक रहे होते हैं। वे मुझसे पूछते हैं, तूने अपनी बहन के साथ ऐसा क्यों किया? और मैं उनसे नज़रें नहीं मिला पाता हूँ। जज साहब, मेरे आंसुओं पर न जाइए, शायद यह मेरे मृत माता पिता के आंसू हैं जो अपनी बेटी की क्रूर नेति देखकर बह रहे हैं।
मुझमें से। कभी कभी पूर्वजों के आँसू भी बहते हैं हम में से ही। जज साहब, मेरी बहन इस देश में एक लड़की के रूप में पैदा हुई थी। उसका जीवन तीखे एक कोनों से भरा पड़ा था। वह उम्र भर उनसे टकराती रही, छिलती रही। वह एक जीनियस थी। उसमें अमृता प्रीतम बनने की क्षमता थी, अमृता शेरगिल बनने की प्रतिभा थी, पर उसका इंद्रधनुष आजीवन कीचड़ में सना पड़ा रहा। मैंने उसके भीतर की आग को बुझा दिया। जब वह उड़ना चाहती थी, मैंने उसके पंखों में कटीले तार बाँध दिए। जब वह सपने देखना चाहती थी, मैंने उसकी आँखों में ढेर सारी मिर्च झोंक दी। मैंने उसकी प्रतिभा का दम घोट दिया। मैंने उसकी कला की हत्या कर दी। मैं कसाई हूँ, हत्यारा हूँ। मुझे कठोर से कठोर सजा दी जाए, जज साहब।